Guys welcome back to my YouTube channel Mr. Dkay and आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो piramal enterprises लिमिटेड। जी हाँ, आप देखोगे आज स्टॉक के अंदर हमें जो है एक बिग फॉल देखने को मिल रहा है। आपके मन में बहुत सारे सवाल हैं, हर सवाल का जवाब मिलेगा। आप देखोगे 44% की जो एक करेक्शन हुई है क्यों हुई है, प्रीवियस जो इसकी क्लोजिंग थी वो आप देखोगे अप्रोक्सीमेट हमें जो ना उन्नीस सौ चवालीस रुपये के आसपास देखने को मिला था प्रीवियस क्लोजिंग की अगर मैं बात करूँ तो। और यहाँ से जो आपके मेन क्वेश्चन उठ कर आ रहे हैं कि ये करेक्शन क्यों हुई है, इसका तो पता आपको चल ही गया होगा, क्योंकि मैंने जो दोपहर में वीडियो बना कर डाला था मॉर्निंग में, उसका भी उसके अंदर मैंने जो ना आपको डिटेल में जो ना एक्सप्लेन करके बताया था कि करेक्शन क्यों हुई है। एक्चुअली में ये करेक्शन नहीं है भाई। आप देखोगे जो piramal enterprises है और उसके साथ आप देखोगे पहले मर्जर थी किसके साथ, पीरामल फार्मा। जी हाँ, ये दो कंपनियां हैं, एक तो हो गई piramal enterprises, एक हो गई पीरामल फार्मा सेक्टर की। तो यहाँ पर आप देखोगे पीरामल फार्मा और जो ना piramal enterprises, तो यहाँ पर इन दोनों का जो ना मर्जर हुआ है पहले, अब जो ना demerger हुआ है आज की अगर मैं बात करूँ तो। तो इसके अंदर क्या रेशो रहेगा आप देखोगे, अगर आपके पास पीरामल फार्मा का एक शेयर है, ठीक है, अगर आपने कल यानी 29 अगस्त या फिर उससे पहले आपने पीरामल फार्मा को ये बाय किया है, या अगर आपने एक शेयर बाय किया है तो आपको पीरामल फार्मा के 4 शेयर मिलेंगे। अब आती है मेन बात किस पर कि हमें वो ना किस प्राइस पर मिलेंगे। ये पॉइंट या देखो भाई, ये पॉइंट भी आपका मेन रहेगा, ये सवाल भी आपका मेन है कि पीरामल फार्मा का जो हमें 4 शेयर मिलेगा उसका प्राइस रेंज क्या रहेगा। तो उसका जो प्राइस रेंज रहने वाला है ना वो आप देखोगे 200 से आपको जो ना 250 के अराउंड, जी हाँ, इन दोनों के बीच में आपको जो ना उसका प्राइस रेंज देखने को मिलेगा भाई। क्योंकि 250 आप देखो 250 और जो ना, अ, 200, जी हाँ, इन दोनों के बीच में आपको जो ना उसका प्राइस रेंज देखने को मिलेगा। और आप देखोगे जो इसका शेयर प्राइस है एक शेयर का वो यहाँ पर सेम रहेगा। अब आती है मेन बात कि हमें जो वो शेयर हैं, ठीक है, पीरामल फार्मा के जो शेयर हैं पीपीएल के, वो हमें कब मिलेंगे, आपके मन में ये भी सवाल है। तो जो पीरामल फार्मा के जो शेयर है वो आपको इसकी लिस्टिंग होगी, ठीक है, पीरामल फार्मा की लिस्टिंग होगी, सेपरेटेड लिस्टिंग है जिसको आप बोलोगे, तो वो हमें देखने को मिलेगी कब, अक्टूबर या फिर जो ना दिसंबर। अक्टूबर और दिसंबर के बीच में हमें जो ना वो देखने को मिलेगी, अक्टूबर और जो ना दिसंबर के बीच में। तो इन दोनों महीनों के अंदर अंदर आपको जो ना इसकी लिस्टिंग देखने को मिलेगी। उस समय आपको जो ना वो 4 शेयर मिलेंगे अगर आपने पीरामल फार्मा का 29 अगस्त से पहले बाय किया है, 29 अगस्त को बाय किया है, यानी आज की डेट से, यानी 30 अगस्त से अगर आपने एक दिन भी पहले बाय किया हो या 2 दिन या एक महीने पहले बाय किया हो तो आप जो ना एलिजिबल हो पीरामल फार्मा के शेयरों के लिए। तो ये सब जो ना रहने वाला है। अब आती है मेन बात, क्या हमें यहाँ से इसको उठाना चाहिए? अगर अब हम इसको इस लेवल से उठाएं तो आपको क्या ये पिरामल फार्मा के भी शेयर मिलेंगे और उनका जो बिजनेस मॉडल है वो कैसा है। तो मैं आपको एक बात बता दूं भाई, जो piramal enterprises का जो बिजनेस मॉडल है वो आप देखोगे फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट सेक्टर से है भाई, ठीक है। फाइनेंस और आप देखो बैंकिंग एंड फाइनेंस से है, एनबीएफसी कंपनी है, ठीक है। तो यहाँ से आप देखोगे भाई इसका बिजनेस तो हो गया ये, और जो सेकंड है पिरामल फार्मा, उसका बिजनेस क्या है, फार्मास्यूटिकल का, ठीक है। तो वो जो ना फार्मा सेक्टर की है, तो फार्मास्यूटिकल का जो है उसका बिजनेस है। तो ये दोनों का बिजनेस रहने वाला है। एनबीएफसी के अंदर जो ना ये कंपनी आती है Piramal pharma and Piramal enterprises, तो इनका जो बिजनेस है वो बैंकिंग और जो ना फाइनेंस से रिलेटेड है। तो ये इन दोनों का जो ना बिजनेस रहने वाला है। अब आती है मैंने बात, क्या इसको यहाँ पर बाय करने से हमें आने वाले टाइम में अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी? तो भाई मैं आपको बता दूं, पिरामल फार्मा के अगर आप शेयर यहाँ से बाय करते हो तो फॉर लॉन्ग टर्म में आपको जो है इसके अंदर अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। आज भी आपने देखा होगा अच्छी तेज़ी स्टॉक के अंदर हमें जो है देखने को मिल चुकी थी सुबह। तो उसके बाद आप देखो भाई कोई बात नहीं, जो हो गया वो हो गया। अब तो demerger हुआ है, बहुत सारे लोगों का मानना है कि इसके अंदर बहुत हैवी करेक्शन हो गया है। आपके अकाउंट से देखो एकदम से लॉस दिखाने लग रहा है डी डीमैट अकाउंट में। आप देखो आपके जो ये शेयर है ना पिरामल फार्मा के, वो भी आपके अकाउंट में अभी तक शो नहीं हुए हैं। तो आपको जो वो शेयर है अक्टूबर और जो ना दिसंबर के एंड में मिल जाएंगे। जी हाँ, तो उन दोनों महीनों के बीच में आप देखोगे जैसे ये क्वार्टर रिजल्ट आ जाते हैं, क्वार्टर रिजल्टों के बाद में उन सबका जो ना हो जाएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए। अगर फिर भी कोई भी डाउट्स आपका रह जाता है piramal enterprises और पिरामल फार्मा या फिर इसके demerger को लेकर, तो आप जो ना कमेंट में पूछ सकते हो। And thank you for watching the video.